हाय, आज मैं बात करूंगी postpartum hemorrhage के बारे में। postpartum hemorrhage का मोस्ट कॉमन कॉज इंडिया में है ऑब्स्टेटिक हेमोरेज। ऑब्स्टेटिक हेमोरेज करने का मतलब ऐसा हेमोरेज जो डिलीवरी के टाइम में होता हो, ठीक है। postpartum hemorrhage की वजह से मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, एमएमआर मतलब होता है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, माँ की मृत्यु दर हमारे देश में पर एक लाख वुमेन पे 130 वुमेन का है, ठीक है। ऑब्स्टेटिक हेमोरेज जो है वो दो तरह के होते हैं, पहला एपीएच और दूसरा पीपीएच। एपीएच को एंटीपार्टम हेमोरेज बोलते हैं। एंटीपार्टम हेमोरेज कब होता है? 28 वीक ऑफ गेस्टेशन के बाद, 28 वीक ऑफ जेस्टेशन के बाद और बिफोर डिलीवरी जो हेमोरेज होता है, जो भी कॉज हो हेमोरेज होता है, उसको हम एंटीपार्टम हेमोरेज बोलते हैं। postpartum hemorrhage किसे बोलते हैं? Any bleeding in genital tract, genital tract का कोई भी bleeding after delivery till 42 days, मतलब कि डिलीवरी के बाद और 42 दिन के अंदर में कोई भी कोई भी कॉज हो जिसकी वजह से जेनाइटल ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो तो उसको हम पीपीएच बोलते हैं। एपीएच तो मैंने बता दिया। Any bleeding in genital tract after 28 week but before delivery, delivery से पहले बट 28 वीक के बाद हो। पीपीएच का और भी डिफिनेशन है। पीपीएच का डिफिनेशन है जैसे PPH defined as blood loss more than 500 ml in normal delivery. 500 ml से ज़्यादा अगर नॉर्मल डिलीवरी में ब्लड लॉस होता है तो हम उसे पीपीएच में है बोलेंगे, ठीक है। और सिजेरियन सेक्शन अगर कोई डिलीवरी हो रहा हो तो उसमें अगर more than 1000 ml blood loss हो रहा हो तो उसे भी हम पीपीएच कहेंगे। पीपीएच को सिविरिटी के आधार पर तीन टाइप में बांटा गया है, मिल्ड पीपीएच, मॉडरेट पीपीएच और सीवियर पीपीएच। अब आते हैं मिल्ड पीपीएच के बारे में। मिल्ड पीपीएच क्या होता है? अगर ब्लीडिंग जो है वो 500 ml से, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, 500 ml से 1000 ml के बीच में हो तो उसको हम मिल्ड पीपीएच बोलेंगे। मॉडरेट पीपीएच किसे बोलेंगे? अगर bleeding more than 1000 ml to two two thousand ml तक हो तो उसे हम मॉडरेट पीपीएच बोलेंगे। और सीवियर पीपीएच किसे बोलेंगे? जब bleeding more than 2000 ml हो, ठीक है। Any hemorrhage which can reduce hemoglobin by one gram percent is PPH. ये भी एक पीपीएच का डेफिनेशन की कोई भी हेमोरेज, जेनाइटल हेमोरेज जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन एक ग्राम परसेंट से एक, एक ग्राम परसेंट गिर जाए तो उसको हम पीपीएच बोलते हैं।
ओके, अब आते हैं हम मैसिव ऑब्स्ट्रक्टिव हेमोरेज कब बोलेंगे। Massive obstructive haemorrhage if H B decreased by four gram percent. Massive PPH haemorrhage कब बोलते हैं? जब हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो फोर ग्राम परसेंट से नीचे गिर, मतलब फोर ग्राम परसेंट से कम हो जाए, four sorry four gram percent गिर जाए। अरे active management of third stage of labour, third stage labour के थर्ड स्टेज में एक्टिव मैनेजमेंट हमें क्या क्या करना चाहिए ताकि हम पीपीएच होने से प्रिवेंट कर सके। इसमें तीन चीज़ होते हैं, control cord traction. Controlled cord traction होता है यानी कि धीरे धीरे से जो कॉर्ड जो होता है अम्बिलिकल कॉर्ड, उसको आराम आराम से खींचना ताकि प्लेसेंटा सडन खींचा के बाहर नहीं आ जाए, आराम आराम से निकले, ठीक है। यूट्राइन मसाज, यूट्रस को उसके बाद में अच्छे से मसाज देना। और तीसरा चीज़ होता है फैक्टर जो ऑक्सीटोसिन। ये तीनों चीज़ जो है वो काफ़ी अच्छा रोल प्ले करते हैं थर्ड स्टेज ऑफ लेबर में, ठीक है। इंसिडेंस ऑफ पीपीएच, पीपीएच का इंसिडेंस पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट केसेज में पीपीएच होता है। चलो इटियोलॉजी पे बात करते हैं। पीपीएच के, पीपीएच की इटियोलॉजी में फोर टीज आते हैं, चार टी। टी फॉर सबसे पहला आता है यूट्राइन टोन, यूट्राइन टोन का लॉस होता है, टोनिसिटी उसकी कम हो जाती है। जैसे सबसे पहला you atonic uterus जो है सबसे ज़्यादा एटी परसेंट कॉज है पीपीएच का एटोनिक यूट्रस। एटोनिक यूट्रस कब होगा? जब हम यूट्रस लार्ज हो। यूट्रस लार्ज कब होगा? जब बेबी बड़ा होगा या फिर ट्विंस होगा, जुड़वा बच्चे होंगे, या फिर एमनियोटिक फ्लूइड ज़्यादा हो, तब भी हम यूट्रस में एटो, एटोनिसिटी आ जाती है। दूसरा कॉज क्या है? इन्फेक्शन। इन्फेक्शन की वजह से क्या होता है, जो हमारा वो मेम्ब्रेन जो होता है ना एमनियोटिक फ्लूइड जिसमें रहता है, एमनियोटिक सैक, एमनियोटिक सैक जो होता है वो पहले ही रप्चर कर जाता है इन्फेक्शन की वजह से, तो उसको जिसको कोरियो एमनियोनाइटिस भी बोलते हैं। और इन्फेक्टेड यूट्रस में क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्शन बहुत लेट होता है, ये भी कारण है यूट्रस के टोनिसिटी के लॉस होने का। तीसरा कारण है प्रोलॉन्ग लेबर। जब लेबर बहुत लंबा हो जाए, <clears throat> जैसे कि जो प्राइमरी ग्रेविडा है जिनको फर्स्ट टाइम डिलीवरी हो रही है, उनमें लेबर डिलीवरी का टाइम लगभग लेबर जो होता है वो टेन टू ट्वेल्व आवर लग जाता है, ठीक है। इसलिए प्राइमरी ग्रेविडा में प्रोलॉन्ग लेबर हो जाता है, जो एक कारण है पुअर टोनिसिटी का, ठीक है। दूसरा आते हैं ट्रॉमा, यूट्राइन ट्रॉमा। ट्रॉमा अगर यूट्रस में हो जाए किसी वजह से, या फिर सर्विक्स में हो जाए फोर्सेप्स की वजह से, या फिर वेजाइनल ट्रॉमा हो जाए, तो उसको उसकी वजह से भी पीपीएच होता है। ओके, देन आते हैं third thrombin deficiency. Thrombin deficiency पे आते हैं। थ्रोम्बिन डेफिशिएंसी मतलब होता है एक थ्रोम्बिन एक कोagulative फैक्टर है जिसकी डेफिशिएंसी होती है, इसी की वजह से कोगुलोपैथी होता है जिसमें डिजीज़ कई सारे आते हैं, जैसे von Willebrand's disease, idiopathic thrombocytopenic purpura और हीमोफीलिया बी। फोर्थ कॉज है टिश्यू। टिश्यू में क्या होता है, रिटेन टिश्यू, टिश्यू रह जाता है। टिश्यू अगर रिटेन रह गया यूट्रस के अंदर तो ये क्या होता है कि सडन कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन नहीं किए, सडन प्लासेंटा को पुल कर खींच लिया गया, तो उससे क्या होता है कि कुछ ना कुछ टिश्यू का पार्ट, उसका टिश्यू रह जाता है अंदर में, जिसकी वजह से 24 आवर के बाद 12 वीक के अंदर में कभी भी ब्लीडिंग हो सकती है। तो there are four T's causes PPH. चार टीज हमने क्या क्या पढ़ा था? सबसे पहला पढ़ा था एटोनिसिटी, टोनिसिटी लॉस हो जाता है यूट्रस का। दूसरा पढ़ा था इन दूसरा पढ़ा था हमने टोन, टोनी एटोनिसिटी हो गया। दूसरा पढ़ा थ्रोम्बिन डेफिशिएंसी, तीसरा पढ़ा टिश्यू, और एक और पढ़ा था sorry trauma, yes trauma, thrombin deficiency, tissue, और फर्स्ट वाला था टोनिसिटी लॉस। ये सारे फोर कॉजेज हैं पीपीएच के। पीपीएच जो होता है प्राइमरी होता है और सेकेंडरी होता है। प्राइमरी हो गया within first twenty four hour delivery हो गया, <clears throat> जनरली फर्स्ट आवर में ही ज़्यादा होता है। सेकेंडरी पीपीएच होता है जो 24 आवर के बाद हो लेकिन 12 वीक से पहले हो, और ये इसका सेकेंडरी पीपीएच का मोस्टली कारण क्या होता है, रिटेन टिश्यू। अब ट्रीटमेंट पे आते हैं। ट्रीटमेंट पार्ट जो है उसमें सबसे पहले हम प्रिवेंशन के बारे में जानें। प्रिवेंशन ही prevention is better than cure, सबको ही जानते हैं। प्रिवेंशन पे आते हैं। सबसे पहले हम इसको कैसे होने से बचाएंगे। सबसे पहले प्रोफाइलैक्टिक ऑक्सीटोसिन देंगे। जब बेबी का शोल्डर डिलीवर्ड हो गया हो तो उसी टाइम हम प्रोफाइलैक्टिक ऑक्सीटोसिन का एक शॉट लगा देते हैं। उसके बाद व्हेन बेबी डिलीवर्ड, जब बेबी डिलीवर्ड हो जाए तब आईएम ऑक्सीटोसिन और आईवी ऑक्सीटोसिन देते हैं, कितना, five to ten unit. Then क्या करते हैं, massage of the uterus, uterus का मसाज करते हैं by squeezing one hand inside the vagina and other hand above the fundus. ये दूसरा हाथ फंडस के ऊपर और one side inside the vagina से हम क्या करते हैं, यूट्रस का मसाज करते हैं। और ट्रीटमेंट का पार्ट मैं अगले वीडियो में पोस्ट करूँगी। ओके, अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दें। मैं आगे ऐसे ही वीडियो बनाते रहूँगी।